हेलो डियर स्टूडेंट, यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे breathing and exchange of gases. पिछले वाले वीडियो में हमने डाइजेशन और absorption का जो टॉपिक था कंप्लीट हमने वीडियो अपलोड कर दिया यूट्यूब पर। यहाँ पर हम chapter number seventeen class eleven N C R T human physiology में breathing and exchange of gases हम पढ़ रहे हैं। इसमें हम आपको क्या क्या टॉपिक पढ़ाएंगे, respiratory system, respiratory organ, breathing mechanism क्या होगा, exchange of gases, transport of gas, regulation. फिर इसके बाद हम पढ़ेंगे रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर। रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर क्या है, चलिए एक एक करके इस पार्ट लेक्चर नंबर हमारा वन है, यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे रेस्पिरेटरी ऑर्गन। यहाँ पर हम रेस्पिरेटरी ऑर्गन स्टार्ट करते हैं। तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन में पढ़ने से पहले यहाँ पर हम आपको यहाँ पर इम्पोर्टेंट पॉइंट लिखा है, इम्पोर्टेंट पॉइंट बताता हूँ। जैसे पिछले वाले चैप्टर से हम रिलेट करते हैं, देखिए कोई भी बायो एक दूसरे चैप्टर से एक दूसरे रिलेट होता है। पिछले वाले वीडियो में हमने ये पढ़ा था कि जो डाइजेशन और absorption में जो सिंपल मालिक्यूल थे, glucose, amino acid, fatty acid, इन सब का absorption ब्लड में हो चुका था। अब वही ब्लड से इनको हम टिश्यू पास पहुंचाएंगे। जब टिश्यू पास पहुंचेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें रेस्पिरेशन पढ़ना, कॉन्सेप्ट समझिए। जब ये ग्लूकोज, अमीनो एसिड और फैटी एसिड टिश्यू पास पहुँच जाएंगे, टिश्यू के पास जब पहुँच जाएंगे और टिश्यू के अंदर ऑलरेडी प्रेजेंट होंगे और ऑक्सीजन को यूज करके, ये ऑक्सीजन का यूज करके इनका सिंपल मालिक्यूल का जो ग्लूकोज, अमीनो एसिड और फैटी एसिड, इनका ब्रेकडाउन होगा। जब ये ब्रेकडाउन होंगे, इससे क्या होगा, एनर्जी रिलीज होगा और यही एनर्जी वेरियस एक्टिविटी के लिए हम यूज कर सकते हैं। और जब स्वाभाविक बात है, कोई सेल है, अगर उस जैसे मान लीजिए सेल है, हम ये स्ट्रक्चर आपको दिखाता हूँ। जैसे ये सेल है, ये सेल है, इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट पड़े हैं, इस सेल में मेटाबॉलिज्म होगा। और यहाँ पर जब ये सेल ऑक्सीजन के संपर्क में जब आएगा, क्योंकि अब यहाँ पर ये सेल है और सेल के जैसे ऑक्सीजन संपर्क में आएगा तो यहाँ पर जो ग्लूकोज मालिक्यूल होगा, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में इनका कैटाबॉलिज्म होगा, ब्रेकडाउन होगा, तो किसमें कार्बन डाइऑक्साइड में टूट जाएंगे, प्लस वाटर में टूट जाएंगे, प्लस एनर्जी बनेगा। देखिए वाटर और एनर्जी यूज तो हो जाते हैं, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड एक हार्मफुल प्रोडक्ट है, क्योंकि इसे हम अपने बॉडी से हमें रिमूव करना है। अब यही देखिए, जो हार्मफुल कंपाउंड कार्बन डाइऑक्साइड है, इनको हमें रिलीज करना है कैटाबॉलिज्म रिएक्शन के दौरान, क्योंकि जो हमने अभी रिएक्शन बताया था ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन, ये जो रिएक्शन होगा तो यहाँ पर carbon dioxide plus water plus energy जो बनेगा, इस रिएक्शन को हम कैटाबॉलिज्म रिएक्शन कहते हैं। इस रिएक्शन को कैटाबॉलिज्म रिएक्शन कहते हैं। और कैटाबॉलिज्म रिएक्शन के दौरान जो भी कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा उसको हमें एलिमिनेट करना होगा सेल से। अब कार्बन डाइऑक्साइड को हम क्या करेंगे, हार्मफुल कंपाउंड है, इसे हमें क्या करते हैं, सेल से हम इसे कार्बन डाइऑक्साइड को एलिमिनेट करेंगे। कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस सेल और रिलीज आउट, जो भी कार्बन डाइऑक्साइड सेल में प्रोड्यूस होंगे उसको हम सेल से रिलीज करवा देंगे, बाहर निकाल देंगे। रेस्पिरेशन, breathing किसे कहते हैं? या breathing का दूसरा नाम हम रेस्पिरेशन जानते हैं। तो breathing किसे कहते हैं? Breathing उसे कहते हैं एटमॉस्फेयर का जो ऑक्सीजन है वो हमारे लंग्स में आए और जो लंग्स में कार्बन डाइऑक्साइड जो प्रोड्यूस है उसको हम एटमॉस्फेयर में भेज देते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, breathing कहते हैं। Breathing एक ऐसा प्रोसेस जहाँ पर क्या होगा, गैसेस का एक्सचेंज होगा। गैस में दो ही गैस आते हैं, एक ऑक्सीजन एक कार्बन डाइऑक्साइड। एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स से बाहर जाएगा और एटमॉस्फेयर से जो ऑक्सीजन होगा वो लंग्स में आएगा, यहाँ पर एक्सचेंज होगा, अदला बदला होता है। उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, breathing या रेस्पिरेशन कहते हैं। अब हम पढ़ते हैं रेस्पिरेटरी ऑर्गन। रेस्पिरेटरी ऑर्गन की breathing का जो मैकेनिज्म होगा वो अलग-अलग एनिमल में अलग-अलग तरीके से होता है। दो चीज़ पे डिपेंड करता है मेनली, एक तो हैबिटेट पे डिपेंड करता है, दूसरा क्या होता है लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पे डिपेंड करता है। एनिमल टिश्यू में आप पढ़ेंगे लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन चार लेवल का होता है। जब हम एनिमल टिश्यू पढ़ाएँगे तो वहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। जैसे लोअर इनवर्टिब्रेट हुआ, जैसे लोअर इनवर्टिब्रेट हुआ, लोअर इनवर्टिब्रेट में, लोअर इनवर्टिब्रेट में जैसे स्पंज हुआ, सिलेंट्रेट हुआ, फ्लैटवार्म हुआ, इनका जो गैसेस का जो एक्सचेंज होगा किसके द्वारा होता है, सिंपल डिफ्यूजन द्वारा होता है। सिंपल डिफ्यूजन किसे कहते हैं? सिंपल डिफ्यूजन एक ऐसा प्रोसेस होता है जहां पर कोई एनर्जी का खर्च नहीं होता है। सिंपल डिफ्यूजन द्वारा होता है over the entire body surface. Body के सरफेस में सिंपल डिफ्यूजन होगा और सिंपल डिफ्यूजन द्वारा गैसेस का एक्सचेंज होता है। जैसे अर्थवार्म हुआ, अर्थवार्म में जो गैसेस का एक्सचेंज होता है मॉइस्ट क्यूटिकल थ्रू होता है, मॉइस्ट क्यूटिकल थ्रू। और इंसेक्ट की बात करें यदि हम, इंसेक्ट में क्या होता है, नेटवर्क ऑफ ट्यूब या ट्रैकियल ट्यूब पाया जाता है। उसमें क्या पाया जाता है, ट्रैकियल ट्यूब पाया जाता है। इसके थ्रू एटमॉस्फेरिक जो एयर होगा वो बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्ट हो जाता है।
फिर इसके बाद लंग्स, यहाँ पर हम पढ़ते हैं गिल। गिल को दूसरा नाम हम कहते हैं ब्रैंक ब्रैंकियल रेस्पिरेशन कहते हैं। गिल्स को हम ब्रैंकियल रेस्पिरेशन कहते हैं। गिल का दूसरा नाम एक वेस्कुलर स्ट्रक्चर होता है। गिल्स जो होती है एक्वेटिक आर्थ्रोपोड और मोलस्का में पाए जाते हैं। एक्वेटिक आर्थ्रोपोडा और मोलस्का में गिल्स पाया जाता है। और जबकि लंग्स, लंग्स को एक दूसरा नाम वेस्कुलराइज बैग कहते हैं। लंग्स के द्वारा जो रेस्पिरेशन होगा उसे हम क्या कहते हैं, पल्मोनरी रेस्पिरेशन कहते हैं। गिल्स के रेस्पिरेशन को ब्रैंकियल रेस्पिरेशन कहते हैं और लंग्स द्वारा जो रेस्पिरेशन होगा वो है पल्मोनरी रेस्पिरेशन कहते हैं। और पल्मोनरी रेस्पिरेशन, पल्मोनरी रेस्पिरेशन या लंग्स द्वारा जो रेस्पिरेशन होगा टेरेस्ट्रियल एनिमल करते हैं, जो टेरेस्ट्रियल में होते हैं। टेरेस्ट्रियल में जो एनिमल होते हैं वहाँ पर गैसेस का एक्सचेंज करते हैं। जो लंग्स द्वारा रेस्पिरेशन टेरेस्ट्रियल एनिमल में पाया जाता है और इनमें लंग्स द्वारा गैसेस का एक्सचेंज होता है। कुछ ऐसे बॉडी ब्रेट होते हैं जिसमें फिश, फिश में जो रेस्पिरेशन गिल के थ्रू होता है, और जबकि एम्फीबिया, रेप्टाइल्स, बर्ड और मैमल्स, इनका जो रेस्पिरेशन होता है वो लंग्स के थ्रू होता है। और ख़ास बात ये होता है एम्फीबिया में स्पेशली यदि हम फ्रॉग की बात करें, फ्रॉग में जो रेस्पिरेशन होगा मॉइस्ट स्किन थ्रू होता है। इस प्रकार का रेस्पिरेशन को हम कहते हैं क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहते हैं। जो मॉइस्ट स्किन द्वारा रेस्पिरेशन होता है ऐसे रेस्पिरेशन को हम कहते हैं क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहते हैं। फ्रॉग्स में दो चीज़ से द्वारा रेस्पिरेशन होता है, एक तो लंग्स द्वारा भी होता है और दूसरा मॉइस्ट स्किन द्वारा भी रेस्पिरेशन होता है। अब हम पढ़ते हैं human respiratory system. Human respiratory जो सिस्टम होता है, एक पेयर एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल होता है। एक पेयर जो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल होगा ये अपर लिप के ऊपर पाया जाता है, जिसे हमारा जो दोनों जो ये जो होल दिखाई दे रहे हैं नाक में, जो इसी को हम क्या कहते हैं एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल कहते हैं। जो दोनों छेद दिख रहे हैं अपर लिप के ऊपर, उसी को हम क्या कहते हैं एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल। ये एक पेयर पाए जाते हैं। और जो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल होगा, एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल जो होता है ये ओपन होता है नेजल पैसेज, नेजल पैसेज में ओपन होता है, और ये नेजल पैसेज नेजल चैम्बर में ओपन होता है। और जब ये nasal chamber open into the pharynx, pharynx में ओपन होगा, और फायरिंग्स एक कॉमन चैम्बर होगा फूड और फायरिंग्स एक कॉमन चैम्बर होगा फूड और एयर के लिए होता है।
अब यही फैरिंग्स ओपन होता है larynx region of trachea, larynx में ओपन होगा, फिर इसके बाद ट्रैकिया में ओपन होगा, क्योंकि जो लैरिंग्स होगा वो ट्रैकिया का फर्स्ट पार्ट ही होता है। Pharynx open into the larynx, larynx open into the trachea, क्योंकि जो ट्रैकिया का फर्स्ट पार्ट को हम लैरिंग्स कहते हैं। लैरिंग्स को हम क्या कहते हैं? कार्टिलेजिनस। लैरिंग्स को साउंड बॉक्स हम कहते हैं, जिसे जो हम बोलते हैं वो लैरिंग्स द्वारा ही साउंड प्रोड्यूस होगा, क्योंकि जो हम बोलते हैं लैरिंग्स द्वारा ही होता है, इसी द्वारा हम बोल पाते हैं, ये साउंड प्रोडक्शन का काम करता है, इसलिए लैरिंग्स को हम क्या कहते हैं? साउंड बॉक्स कहते हैं। लैरिंग्स बना होता है सेवन कार्टिलेजिनस से बना होता है। जब हम निगलते हैं भोजन, जिससे ग्लाटिस है, ये ट्रैकिया है, और इसके ऊपर क्या होता है, एक इपीग्लाटिस पाए जाते हैं, जो हम दिखा रहे हैं, इसे हम क्या कहते हैं? इपीग्लाटिस कहते हैं। अब जिसे हम खाना, जब हम भोजन निगलते हैं, निगलने के दौरान जो इपीग्लाटिस होगा, इपीग्लाटिस एक थिन इलास्टिक कार्टिलेजिनस फ्लैप होता है जो ग्लाटिस को कवर करता है। जब हम भोजन को निगलते हैं तो prevent the entry of food into the larynx, larynx के अंदर भोजन जाने से रोकता है एपिग्लाटिस। ट्रैकिया एक स्ट्रेट ट्यूब होता है। ट्रैकिया जिसे क्या होता है, इसे ट्रैकिया होता है, ये ट्रैकिया क्या होता है, एक स्ट्रेट ट्यूब होता है, और स्ट्रेट ट्यूब क्या होता है, फिफ्थ ऐसे थोरेकिक पे ऐसे डिवाइड हो जाता है, यही लिखा है थ्योरी में। ये सब क्या रीजन होता है, ट्रैकिया रीजन होता है। यहाँ पर लिखा है कि ट्रैकिया एक स्ट्रेट ट्यूब होता है और stand of the mid thoracic cavity, mid thoracic cavity में स्टैंड कर जाता है, और जब मिड थोरेकिक कैविटी तक स्टैंड कर जाता है, divide into the fifth thoracic vertebra, T five में डिवाइड हो जाता है, फिफ्थ थोरेकिक वर्टिब्रा, और राइट और लेफ्ट ब्रांकाई में चेंज हो जाता है। ये प्राइमरी ब्रांकाई है और ये सेकेंडरी ब्रांकाई है, प्राइमरी और सेकेंडरी ब्रांकाई, क्योंकि जो राइट साइड होगा वो राइट ब्रांकाई में ओपन होगा और जो लेफ्ट साइड होगा तो लेफ्ट ब्रांकाई में ओपन होगा। और ईच ब्रांकाई, जो ईच ब्रांकाई होता है, जैसे प्राइमरी ब्रांकाई में प्रत्येक जो प्राइमरी ब्रांकाई, जो ईच प्राइमरी ब्रांकाई, इनका रिपीट डिवीजन होगा, सेकेंडरी और टर्सरी ब्रांकाई में ओपन होते हैं, सेकेंडरी और टर्स-, सेकेंडरी टर्सरी में ओपन होगा और टर्सरी ओपन इनटू द ब्रांकियोलो में ओपन, ओपन होगा, और ब्रांकियोल End up of very thin terminal bronchiole. अब हम देखते हैं, अब यही टर्मिनल जो ब्रांकाई ब्रांक्यूल होगा वो टर्मिनल ब्रांक्यूल में ओपन होगा, और टर्मिनल ब्रांक्यूल जो होता है वो बहुत पतला होता है, वेरी थिन होता है। जैसे यहाँ पर लिखा है ट्रैकिया में। अब यहाँ पर हम बात करते हैं incomplete cartilaginous ring. Incomplete cartilaginous जो रिंग होता है ऐसे सी शेप होता है, कंप्लीट रिंग नहीं होता है, ये हाफ रिंग होता है। इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस रिंग का शेप जो होता है सी शेप होता है। इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस जो रिंग होता है कहाँ कहाँ तक पाए जाते हैं, ट्रैकिया से स्टार्ट होगा, फिर primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi और इनिशियल ब्रांकियोल तक पाया जाता है। जो इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस जो रिंग होता है, इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस जो रिंग होगा, इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस रिंग ट्रैकिया से स्टार्ट होगा और इनिशियल ब्रांकियोल में समाप्त होगा। और प्रत्येक terminal bronchiole very thin bag like structure है, उसे हम क्या कहते हैं, एल्वियोलाई कहते हैं, उसमें जाके वो ओपन हो जाता है। टर्मिनल ब्रांकियोल से किस चीज़ का फॉर्मेशन होता है, एल्वियोलाई का फॉर्मेशन होता है। एल्वियोलाई जो होता है वेरी थिन होता है, इरेगुलर वाल होता है और वेस्कुलराइज बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है। जो टर्मिनल ब्रांकियोल एल्वियोलाई में ओपन होगा। अब क्या होगा, यहाँ पर लंग्स किसे कहते हैं, लंग्स हम उसे कहते हैं branching network of bronchi. Bronchi में क्या होगा, प्राइमरी ब्रांकाई, सेकेंडरी ब्रांकाई और टर्सरी ब्रांकाई। यहाँ पर लिखा है लंग्स किसे कहते हैं, लंग्स जो होती है branching network of bronchi, primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi और ब्रांकियोल और एल्वियोलाई, इन सब की मिला के हम क्या कहते हैं, लंग्स कहते हैं। क्लियर। अब लंग्स जो होती है हमारे बॉडी में दो लंग्स होते हैं, और जो दोनों लंग्स होते हैं, जो दोनों लंग्स होते हैं वो डबल लेयर द्वारा, डबल लेयर प्लूरा द्वारा कवर्ड होते हैं, और लेयर के बीच में प्लूरा फ्लूइड पाया जाता है। और प्लूरा फ्लूइड का काम ये होता है reduce the friction of the lung surface, lung के सरफेस को घर्षण से बचाते हैं। जो आउटर प्लूरा मेम्ब्रेन होगा, आउटर जो प्लूरा होगा वो थोरेकिक चैम्बर के संपर्क में होगा, थोरेकिक, थोरेकिक चैम्बर के संपर्क में होगा। अब जबकि इनर जो प्लूरा मेम्ब्रेन होगा और इनर प्लूरा मेम्ब्रेन वो लंग के सरफेस के संपर्क में होगा। अब हम पढ़ते हैं यहाँ पर रेस्पिरेटरी सिस्टम। रेस्पिरेटरी जो सिस्टम होगा, रिस्पायरेटरी सिस्टम दो प्रकार होते हैं। एक तो क्या होगा, कंडक्टिंग पार्ट होगा, और दूसरा क्या होता है, रिस्पायरेटरी अथवा एक्सचेंज पार्ट होगा। कंडक्टिंग पार्ट कहाँ से स्टार्ट होगा? कंडक्टिंग पार्ट जो होती है एक्सटर्नल नास्ट्रिल से स्टार्ट होगा और टर्मिनल ब्रांकियोल तक समाप्त होगा, उसे हम क्या कहते हैं, conducting part. Conducting part external nostril से स्टार्ट होगा और जाके ख़त्म कहाँ होगा, टर्मिनल ब्रांकियोल में ख़त्म होगा, तो उसे कंडक्टिंग पार्ट कहते हैं। जबकि जो एक्सचेंज पार्ट होगा, जो एक्सचेंज पार्ट होगा वो एल्वियोलाई से स्टार्ट होगा, एल्वियोलाई से स्टार्ट होगा, एल्वियोलाई और उसके डक्ट दो चीज़ मिलकर, एल्वियोलाई और एल्वियोलाई के डक्ट मिलके क्या होता है, रिस्पायरेटरी अथवा exchange, respiratory system, respiratory part या एक्सचेंज पार्ट बनाते हैं। अब जो कंडक्टिंग पार्ट का काम क्या होता है, कंडक्टिंग पार्ट के चार काम होते हैं। फर्स्ट काम होता है atmospheric air into the alveoli. जो एटमॉस्फेयर का जो हवा होता है वो हमारे लंग्स में आता है या एल्वियोलाई में आता है। और दूसरा काम ये होता है clear the foreign, clear the clear from foreign particle. जैसे कोई डस्ट पार्टिकल हो या कोई बैक्टीरिया हो, कंडक्टिंग पार्ट क्या होगा, उन सबको पूरा सफा, पूरा क्लियर पार्टिकल करके लेगा, तो वहाँ पर कोई बैक्टीरिया और कोई डस्ट पार्टिकल नहीं होगा, पूरा साफ सुथरा पार्टिकल आएंगे हमारे लंग्स के अंदर। और क्या काम होता है कंडक्टिंग पार्ट का, ह्यूमिडिफाइड है, नमी प्राप्त करता है। And bring the air to the body temperature. यदि हमारे जिस तरह हमारा बॉडी का टेम्परेचर होगा उसी टेम्परेचर के अनुसार हमारे कंडक्टिंग पार्ट का काम होता है। जितना बॉडी का हमारे टेम्परेचर होगा उतना टेम्परेचर, बाहर का जो टेम्परेचर मान लीजिए अगर 40 डिग्री सेल्सियस है और हमारी बॉडी टेम्परेचर तीस मान लीजिए सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है, तो जितना बॉडी का हमारा टेम्परेचर होगा उसी टेम्परेचर के अनुसार एयर हमारे बॉडी में इंटर करेगा। कंडक्टिंग पार्ट काम यही होता है। और एक्सचेंज, एक्सचेंज पार्ट का क्या काम होता है, एक्सचेंज का, एक्सचेंज पार्ट का काम ये होता है, यहीं पर एक्चुअल गैसेस का डिफ्यूजन होगा बिटवीन द ब्लड और एटमॉस्फेयर एयर के बीच में होता है। स्पेशली यहीं पर एक्चुअल अगर पूछा जाए एक्चुअल डिफ्यूजन गैसेस का कहाँ पर होता है, एक्सचेंज पार्ट में होगा, बिटवीन ब्लड और एटमॉस्फेयर एयर के बीच में। लंग्स जो होता है हमारे सिचुएटेड होगा थोरेकिक चैम्बर, और थोरेकिक चैम्बर किसे कहते हैं, जिसे हम आपको स्ट्रक्चर दिखाते हैं। ये क्या होगा, जैसे नेक हो गया, ये पूरा हमारा क्या होगा, इतना पूरा जो पार्ट होगा, इतना जो हम पार्ट को हम क्या कहते हैं, ट्रंक कहते हैं। इतने पार्ट को हम ट्रंक कहते हैं। इसके डिवाइड होता है, ट्रंक डिवाइड होता है, एक मस्कुलर स्ट्रक्चर होता है, उसे हम क्या कहते हैं, डायफ्राम कहते हैं। इसे हम डायफ्राम कहते हैं। डायफ्राम दो रीजन बात, बा, दो रीजन को सेपरेट करता है। इस रीजन को हम क्या कहते हैं, थोरेकिक रीजन कहते हैं, और इस री, इस रीजन को हम क्या कहते हैं, थोरेकिक रीजन कहते हैं, और इसे हम क्या कहते हैं, एब्डोमिनल रीजन कहते हैं। और थोरेकिक चैम्बर में ही लंग सिचुएटेड होगा, जिससे हमारा क्या होगा, नेक रीजन होता है। यहाँ से क्या होता है, ट्रेकिया पास होगा, और ट्रेकिया इसे डिवाइड होगा राइट और लेफ्ट प्राइमरी ब्रांकाई में, और ये क्या होता है, इसे हम, और यहाँ पर फिर इसके बाद लंग्स हो गया, प्राइमरी और सेकेंडरी, प्राइमरी ब्रांकाई राइट और लेफ्ट में डिवाइड होगा, और जाके ओपन होता है लंग्स सरफेस में ओपन होगा। यही लिखा है। लंग्स जो होता है सिचुएटेड होगा थोरेकिक चैम्बर में, और थोरेकिक जो चैम्बर होगा एनाटॉमिकली एयर टाइट चैम्बर है। एयर टाइट, एयर टाइट चैम्बर मतलब क्या होता है, ना तो एयर अंदर जाएगा ना तो एयर बाहर निकलेगा। एयर टाइट चैम्बर मतलब यही होता है। यदि थोरेकिक जो, जो चैम्बर होगा डार्सली, डार्सली मतलब पीठ के साइड होगा, डार्सली पीठ साइड में, डार्सली अगर समझिए तो समझे वो पीठ साइड होगा। अगर हम वेंट्रल कहेंगे तो या चेस्ट साइड को हो या चेस्ट सीने साइड होगा, उसे वेंट्रल रीजन कहते हैं। और डार्सल रीजन जो होती है हमारे पीठ के जो रीजन होगा वो डार्सल रीजन होगा, पीछे का जो हिस्सा होगा। जो डार्सली में वर्टिब्रल कॉलम पाए जाते हैं, और जबकि वेंट्रल रीजन में स्टर्नम होते हैं और लेटरल रीजन में रिब्स होते हैं। और लोअर सरफेस पे क्या होता है, डायफ्राम होता है, और डायफ्राम का जो शेप होगा डोम शेप होगा। थोरेकिक चैम्बर किस किस चीज़ से बना होता है, फर्स्ट हमारा क्या होगा, देखिए डार्सल साइड में वर्टिब्रल कॉलम हो गया, और वेंट्रल साइड में स्टर्नम हो गया, लेटरल साइड रिब्स हो गया, और लोअर साइड में डायफ्राम हो गया। जैसे एनाटॉमिकल हमारे जो लंग्स होते हैं, हमारे जो थोरेक्स होते हैं, थोरेक्स के अंदर जो लंग्स होते हैं ये इस तरह सेटअप होते हैं। यदि थोरेकिक कैविटी में यदि कोई चेंज होता है, थोरेकिक कैविटी के वैल्यू में यदि कोई भी चेंज होगा, ये हमें चेंज कहाँ पर देखने मिलता है, पल्मोनरी कैविटी में या लंग्स कैविटी में हमें चेंज देखने को मिलता है। रिफ्लेक्शन हमें पल्मोनरी कैविटी या लंग्स कैविटी में देखने को मिलता है। हम डायरेक्ट यहाँ पर लिखा स्पष्ट है, can not direct alter the pulmonary volume, pulmonary volume. हम डायरेक्ट पल्मोनरी वॉल्यूम को चेंज नहीं कर सकते हैं। जब तक थोरेकिक कैविटी में कोई चेंज नहीं हुआ तब तक पल्मोनरी कैविटी में कोई चेंज हमें नहीं देखने मिलेगा। यहाँ पर एक पॉइंट लिखा है, respiration involve the following step. Total पाँच स्टेप होते हैं। पाँच स्टेप बताने से पहले मैं आपको एक फिगर ड्रा करता हूँ, एक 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 स्टेप वहाँ पर समझ आ, आपको आ जाएगा। जैसे ये क्या होता है, लंग्स होते हैं, ये लंग्स हो गया, लंग्स, ये ब्लड होता है। फिर इसके बाद क्या होगा, इस तरह टिश्यू होते हैं, ग्रुप ऑफ सेल को हम टिश्यू कहते हैं। ये क्या होगा, लंग्स हो गया, ये ब्लड हो गया, ये यहाँ सब क्या होता है, ब्लड भरे हैं, बरल, ये सब ब्लड हो गया, ब्लड हो गया, और ये क्या होता है, टिश्यू हो गया। देखिए सबसे पहले क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा, एटमॉस्फेयर का एयर लंग सरफेस में आएगा, यहाँ पर ऑक्सीजन आया और यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाएगा। ये पहला होता है, breathing इसे कहते हैं, गैसेस का एक्सचेंज होता है। और दूसरा नंबर क्या होगा, यहाँ पर एल्वियोलाई होगा, यहाँ पर क्या होगा, ऐसे एल्वियोलाई होगा, और यहाँ से गैस ऐसे आएगा, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन ऐसे आएगा एल्वियोलाई, और कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से ऐसे निकलेंगे एल्वियोलाई से, और यहाँ पर गैस का एक एक्सचेंज यहाँ पर भी देखने मिलेगा। यहाँ पर ऑक्सीजन आ रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड निकल रहा है। फिर यही जो ऑक्सीजन होगा, ऐसे ऑक्सीजन आएगा, ऐसे ऑक्सीजन आएगा, फिर ब्लड से होते हुए ऑक्सीजन टिश्यू के पास पहुँच जाएगा, यहाँ पर ऑक्सीजन टिश्यू पास पहुँच जाएगा। फिर इसके बाद सेल ने ऑक्सीजन को यूटिलाइज किया और यूटिलाइज के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड भी निकलेंगे, और कार्बन डाइऑक्साइड इस तरह ऐसे जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड ऐसे निकल के फिर ऐसे कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाएगा। तो हमारा पड़े लंग्स, फिर ब्लड, फिर इसके बाद टिश्यू। अब देखिए यही फिगर को हम यहाँ पर स्टेप दिया गया है। कौन कौन स्टेप है? पहला क्या होता है, Breathing. Breathing को हम कहते हैं पल्मोनरी वेंटिलेशन। इसमें क्या होगा, जो एटमॉस्फेयर का जो एयर होगा वो बॉडी के अंदर आएगा, और जो लंग्स के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड रिच एयर है उसको बाहर भेज दिया जाएगा, उसी को हम कहते हैं Breathing. मतलब सिंपल समझिए, यहाँ पर गैसों का एक्सचेंज ही Breathing कहलाता है। दूसरा क्या हम पढ़े थे, डिफ्यूजन। डिफ्यूजन गैसेज होगा किसके बीच, एल्वियोलर मेम्ब्रेन और ब्लड के बीच होगा, अभी हमने दिखाया था। तीसरा क्या होगा, अब यही गैस ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं। और चौथा नंबर ये है, डिफ्यूजन हो रहा है गैसेस का बिटवीन द ब्लड और टिश्यू, ब्लड और टिश्यू के बीच में गैस का डिफ्यूजन हो रहा है। चौथा नंबर ये होता है, फिफ्थ नंबर हमारा हो जाएगा utilization of oxygen by the cell. अब सेल ने ऑक्सीजन को यूटिलाइज किया करेगा कैटाबॉलिक रिएक्शन के दौरान, और जब इसके दौरान फिर क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा। कार्बन डाइऑक्साइड जब रिलीज होगा और वही हमें सेलुलर रेस्पिरेशन, हम इसको डिटेल पढ़ेंगे। अब हम आपको स्ट्रक्चर बताई दिए, एक बार हम आपको और स्ट्रक्चर यहाँ पर बना के दिखा दे रहा हूँ। जिससे हमारा क्या होगा, देखिए लंग्स हो गया, ये हमारा लंग्स हो गया, और लंग्स के अंदर ऐसे बहुत सारे एल्वियोलाई हैं, बहुत सारे एल्वियोलाई हैं। और फिर इसके बाद ओपन होता है, क्योंकि यहाँ पर गैस के भी हमने पहला स्टेप हमारा ये था, दूसरा स्टेप हमारा ये था, एक्सचेंज हो रहा है एल्वियोलाई और ब्लड के बीच गैस का एक्सचेंज हो रहा है, डिफ्यूजन हो रहा है। देखिए जब यहाँ डिफ्यूजन होगा और फिर यहाँ पर ट्रांसपोर्ट हो रहा है, ट्रांसपोर्ट होने के बाद यहाँ पर जो टिश्यू होते हैं, फिर यहाँ पर डिफ्यूजन होगा। चौथा नंबर हमारा ये हो जाएगा। देखिए ब्लड और टिश्यू के बीच डिफ्यूजन हो रहा है गैसेस का, ऑक्सीजन और आ रहे हैं, अब कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर ऐसे जाएंगे, कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर ऐसे जाएंगे। फिर क्या होगा, ऑक्सीजन ने चौथा स्टेप है, पांचवा स्टेप यहाँ पर हो जाएगा, चौथा स्टेप ये हो जाएगा डिफ्यूजन। अब पांचवा स्टेप क्या होगा, वही ऑक्सीजन सेल यूज करेगा या टिश्यू यूज करेगा, क्योंकि ग्रुप ऑफ सेल को टिश्यू कहते हैं, या हम कहें सेल या टिश्यू यूज करेगा। पांचवा नंबर ये है। फिर इसके बाद यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड ऐसे फिर निकल जाएगा। ये हो गया हमारा लंग्स, ये हमारा ब्लड हो गया, यहाँ पर सब ब्लड भरे हैं और ब्लड वेसल्स हैं, और ये सब क्या है, टिश्यू हो गया, ये सब हमने टिश्यू बनाया है या हम सेल। अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में हमने देखिए यहाँ पर स्ट्रक्चर बहुत बड़ा मायने रखता है। अब हम पढ़ेंगे Breathing मैकेनिज्म, जो हमारा नेक्स्ट वीडियो लेक्चर होगा, पार्ट नंबर हमारा टू होगा। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम Breathing मैकेनिज्म समझेंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। यहाँ पर हम crash course अभी वीडियो अपलोड कर रहे हैं। जैसे हमारा crash course पूरा होगा तब हम आपको डिटेल पढ़ाएंगे। नेक्स्ट यूनिट आप कौन सा चाहते हैं आप हमसे कमेंट करके बताइए, मैं नेक्स्ट यूनिट वही स्टार्ट करूँगा। ये हमारा फिफ्थ यूनिट चल रहा है Human physiology. इसके बाद आप जो भी यूनिट होगा नाइन्थ, हम नेक्स्ट यूनिट स्टार्ट करेंगे। अभी कोई डिसाइड नहीं हुआ है, जिस तरह होगा हम उस तरह बताएंगे। या तो रिप्रोडक्शन ऑफ प्लांट और एनिमल स्टार्ट करेंगे, ह्यूमन रिप्रोडक्शन या प्लांट रिप्रोडक्शन, या तो हम पढ़ाएंगे पहला चैप्टर है Class 11 का लिविंग वर्ल्ड। अब हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.